नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के क्लास में। आज के क्लास में हम लोग देखेंगे एक नया टर्म, शायद आपने पहली बार सुने होंगे या फिर बहुत जने सुने भी होंगे, Delta of Gulf Stream. यार Gulf Stream के बारे में तो सुना हुआ है दैट ये एक वार्म करंट है, but delta of Gulf Stream क्या है भाई? देखो यूजुअली जो Gulf Stream है ना वो किधर से बहता है आपको पता है? नॉर्थ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट से, है ना। और यह स्टार्ट होता है गल्फ ऑफ मेक्सिको से, ठीक है, जो क्या फर्दर एक्सटेंशन है कौन कौन से करंट का। इधर से देखो एंटीनिलीज करंट इधर से जाता है और इधर से कैरिबियन करंट, ठीक है। कैरिबियन करंट आपका जाके गल्फ ऑफ मेक्सिको में घुसकर यहां से ओरिजिनेट होता है Gulf Stream का। Gulf Stream फिर से फ्लोरिडा स्टेट से निकल के बेसिकली यह इधर से इधर से ऐसे करके ट्रेवल करता है, राइट। तो देखो यहां से जो है ना एंटीनिलीज करंट भी जो है, जो क्या अगेन ब्रांच है नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट का, ये दोनों, ये एंटीनिलीज करंट और ये कैरिबियन करंट, ठीक है, ये यहां से जुदा होते हैं फिर यहाँ इधर ही आके मिल जाते हैं, राइट। और इसको Gulf Stream कहां से कहां कहते हैं, देखो इसका नाम अलग अलग है लेकिन, ठीक है, इसको जो है इधर है केप ऑफ हैटरेस, ठीक है, केप ऑफ हैटरेस से लेकर आपका जो ये ग्रैंड बैंक है ना, यहां तक हम इसको Gulf Stream कहते हैं, राइट। अब ग्रैंड बैंक के बाद जो है ये थोड़ा मुड़ जाता है नॉर्थ ईस्टर्न डायरेक्शन में ऐसे करके, क्यों? क्योंकि इधर जो है डोमिनेंस होता है आपका जाकर वेस्टर्लीज का, समझ लो बात, इसीलिए इधर ये मुड़ जाता है, ऑलराइट। सो एनीवेज चलिए अब हम लोग डिस्कस, अभी तो समझ गए दैट यहां से यहां इसको Gulf Stream कहते हैं, इधर से इसको नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट कहते हैं। अब नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट भी जब आगे बढ़ता है ना, तो यहां पर जो है, यहां पर आपका थॉमसन वाइविले रिज लाई करता है, राइट। इससे टकरा कर ये ब्रांचेस जो है टूट जाते हैं बहुत सारे। एक आपका ब्रांच चला जाता है नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप के तरफ, एक वाला नॉर्वेगन सी के तरफ, एक वाला सदर्न आइलैंड आइसलैंड के तरफ, और एक वाला जो है आपका ग्रीनलैंड के तरफ, ईस्टर्न ग्रीनलैंड के तरफ चले जाता है। अच्छा, ये वाला जो करंट होता है ईस्टर्न ग्रीनलैंड के तरफ, यह वाला फिर से आपका ईस्ट ग्रीनलैंड कोल्ड करंट के साथ मिल जाता है, समझ रहे हो बात। अच्छा, और एक चीज तो मैंने बोलना भूल ही गया दैट ये Gulf Stream जब भी इधर से गुजरता है ना, तो एक इधर से लैब्राडोर करंट भी आता है, जो क्या कोल्ड करंट होता है, right. Gulf Stream warm current है, लैब्राडोर करंट कोल्ड करंट है, बट अभी भी जब ये मिक्सचर होने के बाद भी इसकी वार्मनेस थोड़ी तो घटती है, बट तभी भी इस जो पूरा ओशन करंट है इसका वार्म कैरेक्टरिस्टिक्स अभी भी रिटेन होता है। और जैसा कि मैंने बोला थॉमसन वाइविले रिज में पास करने के बाद जो है ये अलग अलग जगह टूट जाती है। ये जो अलग अलग जगह टूट जाती है ना, ये एकदम इसी इसी फिनोमेना को हम लोग कहते हैं Delta of Gulf Stream. याद है डेल्टा में क्या होता है? डेल्टा that is, कभी भी अगर पानी आती है आपका, सोचिए, तो ये लास्ट में एकदम कोस्ट में आने के समय ये यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटरीज निकल जाता है ना बहुत सारे, मतलब टूट जाती है ना ये, वैसे ही तो यहाँ पर भी आके टूट रही है ना, थॉमसन वाइविले रिज के बाद टकरा कर, है ना। तो इसीलिए इसलिए इसको हम लोग Delta of Gulf Stream कह रहे हैं, क्योंकि इसी Gulf Stream जो क्या मतलब इसी नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट जो क्या एक्सटेंडेड पार्ट है Gulf Stream का, वह एक पॉइंट ऑफ टाइम में जाकर टूट जाता है डिफरेंट अलग अलग यू नो ब्रांचेस में, है ना। इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, Delta of Gulf Stream. याद रहेगा। ये देखो बहुत छोटा टर्म है, बट क्योंकि आप लोग सब geography optional के स्टूडेंट हो तो एटलीस्ट जैसे अगर कोई भी इसके रिलेटेड अगर सोचो वार्म वार्म करंट के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आ गया, राइट, उसमें अगर आप यह की टर्म और इसका डायग्राम इंक्लूड करोगे तो आपकी जो आंसर की प्रेजेंटेशन और आंसर का जो वेटेज है ना वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा। देखो ये सब बहुत सब चीज़ें छोटी-छोटी चीज़ हैं, बट छोटी-छोटी चीज़ अल्टीमेटली मिलकर ही आपको जो है एक बड़ा सा नंबर आपको ला के देगी, ठीक है। सो मेक श्योर दैट इस टाइप के चीज़ों को बिल्कुल मत छोड़ना, right. So this was all about the discussion that we had guys. And अगर आप geography optional के कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, Smart_Classes ऑलरेडी रनिंग है, तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे कंसल्ट करके हमारी टीम से जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care and thank you. Thank you for listening to the whole video. Thank you very much.